नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. चुनाव आ गया हो और आरक्षण की बात ना हो, धर्म की बात ना हो, जाति की बात ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता, खास करके Bihar जैसे राज्यों में। हम बता दें कि आरक्षण का जिन चुनाव के वक्त में निकल ही आता है। हम आपको बताएं कि किस तरीके से सदन में जो है सवर्ण आरक्षण को लेकर सरकार घिर गई है और अब वो कह रही है कि हम इसकी जांच कराएंगे। हालांकि वो अपने आप को सही ठहराते हुए कह रही है कि हम इसकी जांच कराएंगे, भला गलत खुद को कौन ठहराता है। लेकिन इसके अलावा हम आपको बता दें कि इससे पहले भी राज्यसभा सांसद व पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने भी आरक्षण का जो जिन्न है उसको बाहर कर दिया था और उन्होंने बाकायदा कहा था रविदास जयंती पर कि कुछ ऐसे लोग हैं, विपक्षी पार्टियां हैं, राजद और कांग्रेस वाम दल, जो चाहती हैं कि ऐसे दलित जिन्होंने अपना धर्म परिवर्तन करके इस्लाम और ईसाई धर्म कबूल कर लिया है उनको भी आरक्षण का लाभ मिले, लेकिन बीजेपी ऐसा नहीं होने देगी क्योंकि संविधान में ये प्रावधान है कि ऐसे दलित जो हिंदू, सिख या बौद्ध हों उनको ही जो है आरक्षण का लाभ मिलेगा। तो कहीं ना कहीं आरक्षण के जिनको बाहर निकालने की कोशिश की गई। इसके बाद बता रहे हैं कि विधानमंडल में सत्र चल रहा है और इसी बीच जो है मंत्री श्रवण कुमार से सवाल करते हुए कांग्रेस के कह सकते हैं विधायक दल के नेता अजित शर्मा ने कह दिया कि ईडब्ल्यूएस कोटा यानी सवर्ण आरक्षण, आपको पता होगा 2019 में मोदी कैबिनेट ने 10% जो सवर्ण है, गरीब सवर्ण, उनको आरक्षण दिया था। इसको लेकर अजित शर्मा ने सवाल उठाया कि केंद्र सरकार में कहीं भी ऐसा उसके कानून में नहीं लिखा हुआ है कि अगर जो आ, कोटा जितना जितनी सीटें सवर्णों के आरक्षित हैं उसका विनिमय विनिमय किया जा सकता है। मतलब कि अगर आ, उस कोटा में उतने सवर्ण नहीं आ पाए तो किसी और का आ, जो है उसको किसी और को बहाल किया जा सकता है। लेकिन Bihar में ऐसा हुआ है, विनिमय कर दिया गया। उस पर आरोप है कि तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा डॉक्टरों की बहाली की गई जिसमें सवर्ण आरक्षण के 97 पद जो है रिक्त रह गए। उसके बाद राज्य सरकार ने अन्य कोटे के लोगों को, आरक्षित लोगों को शामिल करा लिया। हालांकि इस पर जो है मंत्री श्रवण कुमार ने कहा कि हमने विनिमय नहीं किया है, बल्कि मेरिट के आधार पर, यानी वो चाहे आरक्षित हों या गैर आरक्षित जातियां हों, हमने उनको शामिल करा लिया है। कहावत वही है, कान सीधा पकड़िए या घुमा कर पकड़िए। तो इसको लेकर के सवर्ण आरक्षण के मुद्दे को फिर से उठाया गया है। हालांकि श्रवण कुमार ने कहा है कि अगर ऐसा हुआ है तो हम इसकी जांच कराएंगे। तो इस तरीके से नीतीश सरकार कहीं ना कहीं अब बैकफुट पर है और सवर्ण आरक्षण मामले को लेकर घिरती हुई नजर आ रही है और कह रही है कि वो जो है अब इसकी जांच कराएगी। विपक्षी नेता ये कह रहे थे किसी भी हकमारी नहीं होनी चाहिए क्योंकि जो गरीब सवर्ण है उनका हक है कि उनको उनका आरक्षण मिले। तो चुनाव का वक्त है और अब आरक्षण जो है वो एक मुद्दा बनता जा रहा है, उसे बनाया जा रहा है। साथ ही साथ जो जातीय मसला है, क्षेत्रीय मसला है और धर्म का मसला है, यानी हिंदू मुस्लिम भी आपको आने वाले दिनों में ऐसे बयान आपको देखने को मिलेंगे। तो आप देखते रहें Bharat Live, हम आपको पल पल की खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।